देश दुनिया के इतिहास में 5 मार्च का दिन काफी महत्व भूल दे साल 1987 में आज के ही दिन एकवाडोर में एक के बाद एक आए कई भूकमपों ने पूरे देश में भारी तबाही मचाई थी सडके और पुल तूट गए थी तेल की प्रमुक पाइपलाइन पट गई थी और भूस खलन से गाउं के गाउं बह गए थी करीब 2000 लोगों के मरने का अनुमान था और 75,000 से ज्यादा घायल हुए थे 2008 में 5 मार्च के दिन भारत ने समुद्र से जमीन पर हमला करने वाली ब्रहमोंस मिसाईल का सफल परिक्षन किया था आज भी भारत के लिए ये मिसाईल ब्रहमास्तर की तरह है इसे लगातार अपग्रेट किया जा रहा है बताया जा रहा है कि अब इसकी रेंज 800 किलोमीटर से ज्यादा है इतिहास के तीसरे हिस्से में बात करेंगी बहात्मा गांधी की आज के दिन साल 1931 में गांधी इर्विन संधी के साथ महात्मा गांधी ने अपना सवीनय अवग्या अंदोलन समाप्त कर दिया था दरसल अंग्रेजों के शासन के दौरान किसी के लिए भी नमक बनाना गैर कानूनी था क्योंकि इस पर सरकार का एकादिकार था इसी तानाशाय के खिलाफ बापू ने सवीनय अवग्या अंदोलन की शरुआ था